तो दूस्तो आज किस वीडियों सीखेंगे हिक बीजन NBR को कैसे online करते हैं तो यहां configuration में जाएंगे उसके बाद हम जाएंगे network में network में आपकी IP दिखती है जिस network से आप connect है Airtel, Jio या ABSNAL तो उसकी series से आपका online होगा NBR या DBR तो यहां पर हम platform access में जाएंगे और यहां पर tick करेंगे और यहां पर ok कर देंगे तो हमें enable करना होगा platform access और apply करना होगा internet और IP proper सहीं रही तो यहां पर हमारा connection status online हो जाएगा नहीं तो आपको फिर general में जाके DHCP enable करना पड़ेगा तो यहां पर हमारा NBR online हो चुका है और हम चलते हैं अपने mobile phone में mobile phone में हम आ चुके हैं और हमें application open करना है hik connect तो हमें आपे google play store पे जाएंगे और यहां पर application download कर लेंगे तो दोस्तो अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लिजे साथ में notification वाला bell जरूर दबाईए तो यहां पर hik connect application हमें मिल चुका है install पे click कर देंगे तो यह जो है download हो करके automatic install हो जाएगा तो यहां पर हमारा जो software है download होके install हो गया open पे click करेंगे left side scroll करेंगे और यहां पर agree पे click कर लेंगे और यहां पे ok कर देंगे region select करने के लिए कह रहा था तो region इंडिया था ok करेंगे फिर यहां पे login रिजिस्टर पर click करेंगे फिर हम यहां पर register पर click कर लेंगे join us agree प्लस 91 tick पर click कर लेंगे तो आप यहां पर नीचे देखेंगे तो आपको mobile वाला option मिल जाएगा तो mobile से में रिजिस्टर करना तो mobile वाले पर हम यहां पर mobile नंबर डाल देंगे और जो चाहें यहां पर password हम बना सकते हैं तो फटा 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 यहां पर हम password set कर ले रहें तो दोस्तो अगर आपने अभी भी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए साथ में नोटिफिकेशन वाला वेल जरू दबाईए तो password भी बन गया यहां पर get security code पर click करेंगे तो यह रहाँ हम यहां पर type करेंगे फिर finish पर click करेंगे finish पर क्लिक करते ही यह पर हमारा account हैAllow क्राएँगे यहां पर notification cancel करेंगे add device क्लिक करेंगे तो हम चलते हैं अपनी main screen पे तो आ गये हैं cameras वाली screen पे और यहां जाएंगे configuration में configuration में जाने के बाद आप जाएंगे network में फिर platform access पे click कर लेंगे और जो QR जो है हमारा generate हो रहा इसे scan करना है हमारे phone में तो यहां पे हमें scan कर लेना है तो scan हो चुका है add device पे click कर लेंगे उसके बाद यहां पे नाम आप दे सकते हैं नहीं तो आप next करेंगे और यह skip कर देंगे service provider नहीं चाहिए को never कर देंगे तो हमारे यहां पे IP cameras जो हैं सारे online आ चुके हैं आप single को बढ़ा करना चाहां तो यहां से बढ़ा कर सकते हैं इस पे click करेंगे play वाले बटन पे तो सारे camera हमारे play हो जाएंगे next करेंगे विंडो स्प्लिट का option है expand एक और यहां पे हम audio भी सुन सकते हैं तो यह हमारा camera है और जो चल रहा है proper